हे गाइस नमस्ते everyone welcome back to my channel welcome to another new vlog. मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माय लाइफ माय जर्नी. आप सभी को मेरे और एक ब्लॉग वीडियो में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे हैं, हम लोग भी ठीक है। आज का दिन है गुरुवार और अभी मॉर्निंग का टाइम है साढ़े नौ। अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आई होप कि आज का ब्लॉग आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा और होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग। तो चलिए आप लोग ब्लॉग को जो है एंड तक देखते रहिए और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। और हाँ, आप लोग ना वीडियो देखने के बाद लाइक करना भूल जाते हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो आज है दिन गुरुवार और अभी मॉर्निंग का टाइम है। सुबह सुबह मेरा नहाना और घर का जितना सारा काम था क्लीनिंग डस्टिंग का वो सब कंप्लीट हो गया था। अभी मैं बना रही थी रंगोली। तो हर गुरुवार को मैं घर में हर डोर पे जो है ये रंगोली बनाती हूँ, जिसको हम लोग बंगाली में आलपोना बोलते हैं। तो आज है लक्ष्मी माता का पूजा, तो अभी पूजा का मैं प्रिपरेशन कर रही थी। और यहाँ पर देखिए मैं भगवान जी का जितना सारा बर्तन वगैरह था वो सब मैं धो लिया है और अभी मैं जा रही हूँ पूजा करने। तो चलिए फटाफट अभी मैं पूजा कर लेती हूँ और पूजा के बाद जो है एक बहुत आ, मतलब बहुत बड़ा काम करना है मुझे, तो वो क्या है मैं अभी थोड़ी देर आप लोगों को थोड़ी देर में बताती हूँ। तो चलिए अभी जो है पूजा के बाद हम लोगों का ब्रेकफास्ट भी हो गया है, इवन मेरा लंच भी बन के रेडी था सुबह सुबह ही। तो पतिदेव जो है सुबह ही लंच लेके चला गया था, इसके लिए जो है लंच ब्रेकफास्ट सब कुछ रेडी हो गया था मेरा सुबह आठ बजे तक। तो अभी जो है मैं आ गई थी यहाँ पर कुछ नारियल वगैरह लेके और साथ ही साथ जो है चावल का आटा लेके। तो कल है मकर संक्रांति, आप सभी को एडवांस में हैप्पी मकर संक्रांति। तो मकर संक्रांति के लिए जो जो प्रिपरेशन करना है, मतलब आज का दिन जो है पीठा पुली बनते हैं, तो वही का प्रिपरेशन अभी मैं कर रही थी बैठ के यहाँ पर। और यहाँ का जो टेबल था मैंने हटा दिया है क्योंकि मुझे अच्छे से जगह नहीं मिल रहा था बैठने के लिए भी और वीडियो बनाने के लिए भी। तो मैंने सोचा कि टेबल और चेयर को थोड़ा सा हटा देते हैं। यहाँ पर जो है कुछ मतलब ये सब काम कर लेते हैं, उसके बाद फिर से जो है जगह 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 पर मैं रख दूँगी। और अभी मैं नारियल बुरादा बना रही थी, नारियल का स्टफिंग बनाना है। तो यहाँ पर जो है दो टाइप का मैंने चावल का आटा लेके आई थी, एक जो है बॉयल्ड वाला और एक जो आ, ये मतलब आतप जल, हम लोग बंगाली में आतप जल बोलते हैं, जो गोविंदभोग राइस का रहते हैं ना, तो वही। तो ये दो ठो चावल मैं लेके आई थी। और नारकेल बुरादा जो है इसी इसको <laughs> बोटी बोलते हैं हम लोग, तो इसी से ही मैं करती हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो है नारियल बुरादा रेडी हो गया था। उसके बाद में दोनों टाइप का जो राइस फ्लावर था वही अभी मैं छान रही थी। कोई लंच वगैरह रहेगा तो अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए मैं अच्छे से छान रही थी। एक आज ना दो टाइप पुली बनेगा, तो एक जो है दूध पुली और उसके साथ जो है पाटी सापटा बनेगा। तो जो बॉयल्ड वाला राइस फ्लावर है उसको देके मैं आज दूध पुली बनाऊंगी। और जो बिना बॉयल्ड का है यानी कि आतप चावल जिसको बोल रहे हैं हम लोग, उसका आज जो है हम दूध पुली बनाएंगे। तो चलिए फटाफट अभी ये सब कर लेते हैं, थोड़ी देर में बातें करते हैं।
तो अभी मैं बना रही हूँ नारियल का स्टफिंग। उसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई गर्म करने के लिए रख दिया था और उसके बाद मैं यहाँ पर गुड़ ऐड कर दिया था, तीन सौ के करीब होगा। तो गुड़ जो है अच्छे से गल जाने के बाद यहाँ पर मैंने जो नारकेल बुरादा रेडी करके रखा था वो ऐड कर दिया है। तो इसके साथ जो है धीमे आँच में चलाते जाना है। तो गुड़ के साथ जो है नारकेल बुरादा अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए नारियल का स्टफिंग जो है बिल्कुल रेडी हो गया था। मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। जैसे देखिए ऐसे गोल गोल लड्डू जैसा बन रहा है ना तो समझ लेना कि रेडी हो गया है नारियल का स्टफिंग। और उसके बाद यहाँ पर मैं चाशनी बना रही थी। तो देखिए चटनी बनाने के लिए कढ़ाई पर मैंने दूध दे दिया था और दूध थोड़ा सा गाढ़ा होने के बाद मैं यहाँ पर ना जो राइस फ्लावर था वो ही पानी में घोल के ऐड कर दिया है। तो इससे क्या होगा, जल्दी जल्दी दूध जो है हमारा गाढ़ा हो जाएगा। और दो तीन ठो जो पेड़ा आते हैं ना तो वही मैं मार्केट से लेके आई थी, इसके साथ मिक्स कर दिया। उसके बाद मैंने थोड़ा सा चीनी ऐड कर दिया है। तो देखिए ये चटनी जो है हमारा बिल्कुल हो गया है रेडी। तो दोनों स्टफिंग हमारा रेडी हो गया था। और अभी मैं दूध पुली बनाने के लिए एक डो बनाऊँगी। तो उसके लिए सबसे पहले जो मैंने राइस सॉरी पानी गर्म कर दिया था और उसके बाद थोड़ा सा मैंने सल्ट ऐड कर दिया था और अभी ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके जो है राइस फ्लावर मैं दे रही थी और एक साथ मिक्स कर रही थी। तो जैसे मतलब रोटी का आटा होते हैं ना तो वैसे ही हम रेडी कर लेंगे। तो ठस के एकदम। तो देखिए यहाँ पर जो है सब कुछ रेडी हो गया था और अभी मैं ये जो पाती सपटा बनेगा उसके लिए मैं रेडी कर रही थी। तो मैंने सोचा कि पहले इसको रेडी करके थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देते हैं और जब तक मतलब दूध बोली बनेगा तो ये भी सेट हो जाएगा हमारा। तो देखिए इसके साथ मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया था और उसके बाद जो है नॉर्मल पानी ऐड कर रही हूँ मैं। तो इसके साथ जो है मतलब एकदम पतला सा भी नहीं होगा और ज़्यादा घना भी नहीं होगा तो एकदम मीडियम टाइप का रहेगा। वैसे ही, ऐसे ही बनाना है तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा और पानी डालना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर जो है थोड़ा सा और पानी ऐड कर दिया था। तो देखिए अभी जो है एकदम बिल्कुल रेडी हो गया था। तो इस तरह से जो है मैंने एक साथ अच्छे से मिक्स कर दिया था और अभी मैं आप लोगों को दिखा रही थी। तो देखिए इसका बैटर जो है इस टाइप का होना चाहिए। तो मुझे भी और भी थोड़ा मतलब पतला चाहिए था तो और भी थोड़ा पानी मैंने ऐड कर दिया है, मुझे ठीक ठाक नहीं लग रहा था। तो अभी जो है बिल्कुल रेडी है।
तो ये देखिए दूध पुली का डो जो है एकदम रेडी हो गया था। इसको और एक बार मैंने अच्छे से गूंद लिया था और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है इसे गोल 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 टाइप बनाना है और तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी ले लिया था क्योंकि पानी देने से जो है हाथ पे ज़्यादा लगेगा नहीं ठीक ठाक बनेगा। तो अभी देखिए इस इसके अंदर जो है मैंने फोल्ड कर दिया था और जैसे मतलब आलू पराठा ये सब का स्टफिंग दे के बनते हैं ना तो वैसे ही तो वो सिर्फ़ मतलब हम चाकी बेलन में करते हैं और ये जो है हाथ पे ही करना है। तो देखिए इस तरह का तो आप लोग जैसा मर्ज़ी आप लोगों को बना सक, आप लोगों को जैसा अच्छा लगे बना सकते हो आप लोग। तो मैंने <laughs> मतलब जो जो डिज़ाइन मेरे मन में आ रहा था वही मैं बना रही थी। तो ये जो है, चलिए अभी बना लेते हैं और उसके बाद जो है दूध को गर्म कर लेना है। तो ये दूध दे के ही बनेगा। तो एक लीटर दूध जो है मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था। तो पुली जो है हमारा बन के रेडी हो गया है और दूध उबल रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो इलायची ऐड कर दिया है, क्योंकि ये जो है स्मेल के लिए तो आप लोग चाहो तो इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हो, बट मेरे पास पाउडर नहीं है तो इसके लिए मैंने ऐसे इलायची दे दिया था। और उसके बाद मैं जो पुली रेडी करके रखी थी वही अभी मैं दूध के अंदर दे दूँगी और थोड़ी देर इसे जो है पकाना है। फाइव मिनट तक बॉइल्ड होने फाइव से टेन मिनट तक बॉइल्ड होने के लिए छोड़ देना है। और गैस का फ्लेम आप लोग देख ही रहे हो, एकदम मीडियम टू लो में मैंने कर दिया था। तो अभी जो है ढक के टेन मिनट्स तक पकाना है। और टेन मिनट के बाद देखिए यहाँ पर जो है पुली मेरा हो गया था बॉयल्ड। और एक बार ना बेटू ने गैस ज़्यादा कर दिया था तो उसके वजह से ऊपर ऊपर ज़्यादा लग गया है। और अभी मैं हाफ़ कटोरी से भी थोड़ा सा कम चीनी ऐड कर रही हूँ। और आप लोग चाहो तो थोड़ा और भी दे सकते हो, बट मुझे बहुत ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है, एकदम मीडियम पसंद है, इसके लिए मैंने थोड़ा सा दिया था। और ऊपर से जो है ये नारियल का स्टफिंग जो मैंने रेडी करके रखा था वो दे दिया है थोड़ा सा। और आप लोग नारियल बुरादा भी ऐड कर सकते हो, बट मुझे याद नहीं था तो इसके लिए मैं नारियल का जो स्टफिंग था वही थोड़ा सा ऐड कर दिया है। और अभी मैं बना रही थी पाटी सापटा, तो पाटी सापटा तो सबको ही पता है जैसे डोसा बनते हैं उसी टाइप का। देखिए तो यहाँ पर मैंने रेडी करने के बाद जो है थोड़ा दो चार मिनट ऐसे ही ढक के पकाया था। और उसके बाद जो है मैं थोड़ा सा घी ऐड कर दिया था तो स्मेल जो है बहुत अच्छा लगता है। और अभी तो देखिए इस तरह से जो है बना लेना है तो हो गया है पाटी सापटा भी हमारा रेडी। तो ये सब मैं आज एकदम सुबह से ही कर रही थी। अभी
तो अभी जो है साढ़े चार या पाँच हो रहा था टाइम, शाम का वक्त होने ही वाला है। और यहाँ पर जो है सब कुछ मेरा रेडी हो गया है। देखिए ये दूध पुली है और यहाँ पर है पाटी सापटा और ये जो है एकदम सिंपल सा बनाया है क्योंकि बेटू को जो है स्टफिंग देखिए बिल्कुल ही पसंद नहीं है, यानी कि पाटी सापटा पसंद नहीं है तो सिंपल सा बनाया है। और अभी तक पतिदेव जो है घर पे नहीं आया है, वो आने के बाद ही हम लोग एक साथ सब खाएँगे।
तो चलिए आप लोगों को एक बार बैक कैमरा से दिखाते हैं।
हे गाइस तो सुबह से मैं जो है ये तैयारी में लगी थी और तीनों टाइप फूली जो है एकदम रेडी हो गया है। तो आप लोग भी फटाफट आ जाइए, हमारे लोगों के साथ ज्वाइन कीजिए।
बेबी ये कौन लेके आया है?
ये पापा का डैडी लेके आया।
तो हस्बैंड आने के टाइम में जो है ये ये कैलेंडर और ये सब डायरी लेके आए हैं नया साल का। तो आज मिल रहा है सब कुछ।
এটা रिकॉर्ड्स।
ओ।
এটা।
तो वो दीदी भी आ गए थे ड्यूटी से और अभी मैं उनके लिए लेके जा रही हूँ। उनको कैसे लगेगा मुझे पता नहीं है अभी। तो चलिए उनको खिलाते हैं। <laughs> तो देखिए आके ही सो गया था, थोड़ा टायर्ड भी था। और उनको ना खाना, खाने के बाद मैंने पूछा तो वो बोल रहा था कि अच्छा बना है। तो चलिए ये परिवार वालों खुश है तो मैं भी खुश हूँ। तो ये सब तो परिवार वालों के लिए ही करती हूँ। तो इन उन लोगों को पसंद आया तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा। तो बेटू भी बहुत अच्छे से खाया था और अभी हम लोग खाएँगे बैठ के, आप लोग भी आ जाइए। तो चलिए गाइस, आज का ब्लॉग यहीं पर ही एंड करते हैं। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा है और अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।